आज की इस सभा में उपस्टे राइगर निगर के सभी सम्वाननिय अग्रिक बंदों आज इस सभा में उपस्टे सभी सम्वाननिय माता हो गईनों मैं आप सबका बहुत आभार रुट करता हूँ कि आप यहाँ उपस्टे थे और मुझे आपसे भारत स्वाधिमान के विश्य में बात करने का संबाद करने का मौका मिल रहा है मैं सबसे पहले हमारे पतेंजिली योग समीटी और भारत स्वाधिमान के राइगर जिले के सभी बगादिकारियों का सभी योग सिक्षकों का बहुत आभारवित करता हूँ क्यों उन्हों ने यह ब्यवस्ता बनाई और मुझे आपके सामने प्रस्तुत होने का मौका मिला हमारे भारत स्वाब इमान के और पतंजली योग समीती के यहाँ पर पिछले तीन दिनों से आवासी शुगिर का योजन हुआ है ऐसा मुझे अभी पता चला पिछले चौबीस नवंबर से 55 नवंबर का यह प्रसिक्षन शुगिरी यहाँ योजन हुआ इस प्रसिक्षन शुगिर के सफल योजन के लिए मैं बहुत बधाई देता हूँ हमारी जो प्रसिक्षक आए इस कारी में बाई श्री गविंद जी जो हमारे सह प्रांथ प्रभारी है बहन शुश्री जया मिश्रा जो हमारी महिला प्रांथ प्रभारी है योग सिक्षक श्री अम्रिका शुक्ल जी योग सिख्षक श्री राम शर्पान देजी और हमारे राईपोर के जिला देख श्री राकेश तो देजी तो उन्होंने लगाता तीन दिन तक यहाँ जो और राणायां से काया और इसमें गाहूं के भी बालक बालकाओं में भाग लिया हमारी बहन भूमिसुता विद्यालंकार जी का भुशिंश बहने बात करता हूँ कि अमोंने इस शुबर को आयोजन करने में बहुत सक्री भूमिकाने भाई मैं आप सभी से भारत स्वाभिमान के विश्र में बात करने आया प्रभू जिनिये स्वामिर अम्री भी ने भारत स्वाभिमान नाम का एक अभियान एक आंदोलन शुरू किया है तांच जन्वरी 2009 से ये अभियान शुरू हुआ हरिद्वार से और अब भारत देश के करीब 600 गिलों तक ये हैं आंदोलन पहुँच पया इस आंदोलन में लगबग दू लाख पचास हजार योग सिक्षक सम्हों निस्वार्द भाव से काम में लगे हुए हैं और इस अभियान को आगे बढ़ा रहे हैं अगले दू गर्षों में ग्यारे लाख योग सिक्षक और इसमें जिड़ने वाले हैं और दू गर्षों के बाद करीद तेरे लाख पचास हजार योग सिक्षक इस आंदोलन में इस अभियान में आजाएंगे और तब हमारी ऐसी भावना है कि हम भारत के गाउं गाउं तक इस अभियान को पहुँचाएंगे आपके मन में प्रशन होगा कि यह अभ्यान जो भारत के गाउं गाउं तक हम पहुचाना चाहते हैं भारत स्वाभिमान इसका उदेश ही क्या है? इसके दो उदेशे हैं पहला उदेशे है भारत देश के सभी नागरीकों को स्वस्थ बनाना निरोळ बनाना और दूसरा उत्डेशे है भारत की जो गंभीर बेवस्थागत समस्याएं हैं, उनका समाधान करना हमारे देश में आजादी के 64 वर्षों के बार बहुत सारी गंभीर समस्याएं है एक सबसे बड़ी समस्या हम मानते हैं, वो है गरीबी दूसरी बड़ी समस्या है बेरोजगाई थीसरी बड़ी समस्या है हमारे देश में बढ़ती हुई महिदाई चौती बहुत बड़ी समस्या है ब्रुष्टाचा, प्रिश्वत पोरी और इस बड़ी समस्या है हमारे देश में बढ़ता हुआ आतलक, वादनक, सलवाद हम चाहते हैं कि उनका भारत के नागरिकों के साथ बेंकर कोई समाधान करें। तो एक तरफ भारत की समस्याओं को हल करना है और दूसरी तरफ भारत देश के सभी नागरिकों को स्वस्त बनाना है निरोगी बनाना है। इनी दो कारियों को पूरा करने के लिए यह भारत स्वाविमान का अभ्यान शुरू हुआ है आपके मन न प्रशनाएगा कि भारत के लोगों को स्वस्थ और निरोगी बनाने का चार आस्ता इसके लिए हम हर भारतवासी को योग, कानायाम और आयुरुवेद इन तीन माध्यमों से स्वस्थ बनाने की कोशुश कर रहे है योग और प्रानायाम और आयुरुवेद की मदद से हर भारतवासी को हम चाहते हैं कि वो स्वस्थ बन जाए उसका हर वीमारी चीख हो जाए आप पूचेंगे ऐसा क्यों योग प्रानायाम और आयुरुवेद की मदद से ही हर भ्यक्ति को स्वस्थ क्यों बनाए इसका उत्तर ये है कि योग प्रानायाम और आयुरुवेद ही एक ऐसी चिकित्सा पद्दिती है जो भारतवासियों के लिए बहुत अनुकूल है देशी चिकिट्सा पद्दती है जिसको हम एलो पैथी कहते हैं, अंग्रेजी चिकिट्सा कहते हैं और दूसरी ये हमारी स्वदेशी चिकिट्सा है जिसको हम आयुवेद और इसका सहयोगी योग उप्रानाया इन दोनों चिकिट्सा पद्दतियों का हम पिछले आगा दी के 64 परशों से देख रहे हैं, समझ रहे हैं, बिहास कर रहे हैं कि कौन सी चिकित्सा प्रगती जादा उभ्योग है एलोबेधी चिकित्सा में किसी भी व्यक्ती के इलाज के लिए बहुत सारे पैसे खरच होते हैं एलोबेधी चिकित्सा में किसी भी व्यक्ती का इलाज किया जाता है तो जो दवाएं खिलाई जाती हैं उसकी दुष्पग्राम बहुत होते हैं जिनको हम साइड एफेक्स कहते हैं एलोबेधी चिकित्सा में किसी भी इलाज का संपों समाधान नहीं होता कोई भी बीमारी ऐसी नहीं है जो जड़ से शेट सुझाए और एलोपेथी चिपिक्सा में आजकर डाइग्रोस्टिक टेस्ट का इसना बड़ा बून बाला हो गया है कि गरीब आत्मी के लिए अब ये संभब नहीं रहे है हमारे भारत में एलोपेथी चिपिक्सा को आदे बढ़ाने के लिए सरकार में 64 वर्षों में लाखों करोणा रुपए खरच किये है लेकिन ये चिपिक्सा किसी भी द्यक्ती का एग भी भारतवासी का संपून निरोगी बनाने में समर्थ नहीं वो पड़िए हमारे भारत देश में एलोपेथी चिपिक्सा के एक काम में लगे हुए अठारे लाख डॉक्टर्स है चत्वीस हजार हॉस्पिटल्स है दो लाख प्रांगमरी हेल्स सेंटर और कम्यूनिटी हेल्स सेंटर है और करीब 84 हजार दवाएं इस देश में बेची जाती है और इन 84 हजार दवाओं को बनाने वाली करीग 23 हजार कमपनिया है और लाखों करूडों रुपए का खर्चा है फिर भी भारत से किसी भी एक बीमारी को ये एलोपधी जिकिस्ता ठीक नहीं सब पारे है हमारे देश में गंभीर बीमारियां लगातार बढ़ती जा रहे है हम जब आजाद हुई थे 15 गस 247 को तो भारत में पांच करूर लोग बीमार थे उस समय हमारे देश की सरकार कर ये कहना था कि ये पांच करूर लोग इस ये बीमार है कि भारत में डॉक्टर्स कम है दवाएं कम है हॉस्पिटल्स कम है सरकार का बज़ट बहुत कम है जब आजादी आई थी तो मुश्किल से चिकिस्ता का बज़ट हमारा 70 करूर रुपए के आसपास था तो भारत के तत्काली प्रधान नंत्री श्री जबाहरनाल नेवुजी का कहना था कि जैसे जैसे ये एलोपैथी चिकिस्ता का प्रचार प्रसार बढ़ेगा भारत में बीमारियां और बीमार दोनों लोग कम होते जाएंगे हमारी सरकारों ने पिछले 64 वर्षों में 10 लाख करूर रुपए अब तक खर्च किये एलोपैथी चिकिस्ता के प्रचार प्रसार में इस 10 लाख करूर रुपए के खर्चे में भारत में 36,000 रुस्पिटर्स बने हैं 18 लाख डॉक्टर्स तर्यार होए हैं प्राइमरी हेल्स सेंटर, कम्यूनिटी हेल्स सेंटर दो लाख से जज़ादा बने हैं और इन में जो नर्सिव हैं पेरामेडिकल इस्ताफ हैं वो बहुत सारा है जो सिवाई दे रहा है लेकिन दुख की बात यह है कि भारत जब आजाद हुआ था तब पांच करूर लोग विमार थे अब अजादी के चौसफ साल बाद इस देश में सो करूर लोग विमार हमारी सरकार का एक बहुत बड़ा मंत्रा ले है परिवार कल्यान और अस्वास्त मंत्रा ले उनका कहना है कि भारत में 120 करूर की आबादी में 100 करूर लोग विमार है और सरकार के इसके आख़े है जैसे 5 करूर 70 लाख लोगों को भारत में डैबचीज है 4 करूर 80 लाख लोगों को हिर्दे रोग है 8 करूर भारतवासियों को कैंसर है 12 करूर भारतवासियों को आखों के मिल मिल रोग है 14 करोर भारतवाशियों को दमास, फमाव और वर्टीवर कुलोसिफ है 17 करोर भारतवाशियों को गठिया का रोग है, संगीवाथ है और 20 करोर भारतवाशियों कोアईबड प्रशेर और रोग ब्लॉड प्रशे 27 करोर भारत पासियों को चिकन गुनिया, वाइरल फीवर, बेंगियू, इंसेफलाइटिस, मलेरिया, ब्रेन मलेरिया, ताइफाइड, साइनोसाइटिस, साइनस, ऐसे बिन्ड मिन्ड रोग और सबसे खराब बात है, कि भारत की लगबख सथर प्रेटिस्ट आबादी को एनीमिया का रोग है, खून की कमी है, ब्रक्त की कमी. तो इतना बुरा हाल पूरे देश का है और ये खाल आज़री के 64 वर्षों में है जबकि सरकार में पिछले 64 वर्षों में 10 लाख करूर रुपए से ज़्यादा खर्च कर दिया है चिकित्सा के लिए और स्वास्त के लिए तब इतना बुरा हाल देश का है आपके मन में प्रशना आएगा कि आफिर सरकार में इतना सारा पैसा खर्च किया है चिकित्सा और स्वास्त पर पिछले 64 वर्षों में तो बीमारियां कम क्यों नहीं हो रहे हर साल नहीं नहीं बीमारियां क्यों बढ़ रही तो इसका उत्तर है कि हमारे देश की सरकार में ये जो पैसा खर्च किया दस लाक करों ये सारा का सारा पैसा एलू पैथी और जिदेशी चिकित्सा पर जिद्दी कर खर्च किया और एलू पैथी चिकित्सा में सबसे ज़्यादा सरकार में दबाओं का उठ्पादन बढ़ाया इस देश में आजदी मिल्ये के समय में इस देश में सत्तर दबाईं बंदी थी अब चौरासी हजार दबाईं बन रही है एस्पिरिन, डिस्पिरिन, नोबाल जिन, एनाल जिन, परासितामोल, स्क्टोमाईसिन, टेरामाईसिन, बरालगन, भूटाजोन, ऑक्सिफिन, भूटाजोन, फुलोकिनॉल, रेनिटिडे, टाइकलो, फैनेक, ऐसी 84,000 दवाएं बन रही है पहले तिन 70 दवाएं बन गी थी, अब 84,000 बन रही है और समस्या इन दवाओं से शुरू बन रही है क्या, कि ये जो दवाएं बन रही है हमारे देश में और हमें खिलाई जा रही है ये दवाएं हमें और ज़्यादा वीमार बना रही है आप बुलेंगे क्यों, क्योंकि इन सभी दवाओं के शरील पर भ्हेंकर नुकसान पो रही है इन दवाओं के हमारे शरील पर सेक्ड़ों तरह के नुकसान हो रहे है मैं आपको कुछ नाम से बताऊँ Aisprin, Disprin, Novagen, Analgen, Astro, EgoSprin ऐसी हजारों दवाएं हैं जिनको भारत में Enelgesic Medicines कहा जाता है Enelgesic Medicines की बारे में समझने के लिए आप समझे दर्द निवारत दवाएं यह दर्द को थोड़ा कम करती है Aisprin आपके दर्द को कम करती है Disprin दर्द को कम करती है और इस तरह की हजारों दवाएं हैं यह सारी दवाएं जो हम दर्द निवारत या दर्द को कम करने के लिए खाते हैं यह सब हमारे फिट्नी को खराब करती है हमारे गुर्दों को खराब करती है अगर आप लगातार इन दवाओं को खा रहे हैं तो आपके दोनों गुर्दे वेकार हो जाएं ये पक्ती बाद इन दवाओं के कारण हमारे देश के लाखों लोग दुखी है पहले उन्हों ने ये दवाओं खाई दर्द मिटाने के लिए अब इन दवाओं ने उनकी गुर्दों को हमेशा के लिए खतम कर दे सबस्याब ये है कि गुर्दे खराब हो जाएं तो उनका इलाज है ये अलो पैफी एक मात्र इलाज है और गो है कि नई गुर्दे नगाओं और नया गुर्दा लगाना किसी गरीब के बस में नहीं है और एक दूसरा इलाज है वो है डाइलेसिस और डाइलेसिस के इलाज में इतनोई पीना और इतना गर्द होता है कि कोई भी आदमें उसे परदाश्ट नहीं करता मैंने अपनी आपों से देखा है कानों से सुना है कि जब किसी मरीच को डाइलेसिस पे हम ले जाते है तो वो एकी बात बार बार दोगराता है कि मुझे मार डालो ये दर्द बरदाश्ट नहीं होता क्योंकि डाइलेसिस की क्रिया में क्या होता है कि सारे शरीर का खून निकाला जाता है और उसे साफ करके मशीन के माद्यान से वापस शरीर में डाला जाता है तो शरीर से खून को निचोड़ना और वापस शरीर को डालना ये बहुत ही पिला गायक काम है और इसलिए जादा मरीस टाइलिसिस को बरदाश करें कर पाते और वो दर्द से ही मर जाते अब गुल्दे खराब हो जाएं ऐसी हजारों दवाएं हम खा रहे हैं और लाकों डूब इस बीमारी से परिशाद हैं आपको मैं एक जान करी दूँ कि जो एनलजेसिक दवाएं हम खाते हैं एस्पिरिंड इस्पिरिंड जैसी ये दवाएं दुनिया के कई देशों में बीस साल पहले बंद हो चुके अमेरिका में, कनाडा में, जर्मनी में, फ्रांस में, स्वीदन में, सुसलेंड में, डेनमार्क में, नौर्वे में, ब्रिटें में, बेल्जियों में ऐसे दुनिया के सेखुरों देशों में, जो दवाएं पचास साल पहले, जो दवाएं बीस साल पहले बंद हो गई, वो हमारे हाँ अभी भी बीक रही है और हमें खिलाई जाए एस्प्रिन ऐसी ही दवा है, पिस्प्रिन ऐसी ही दवा है, नोबल जिन ऐसी ही दवा है, एनल जिन ऐसी ही दवा है, सेरिगोन ऐसी ही दवा है, एस्प्रो ऐसी ही दवा है, बुकाल जिन ऐसी ही दवा है, ये सब दवा है दुनिया के कई देशों में 20 साल पहले बंदो गए कई देशों में 50 साल पहले बंदो और इनके बंद करने का कारण एक मात्र की ये दुन्दों को सराप करती है किद्नी को डेमेज करें किसी एक कई देशों ने इन पर पावन भी लगाई है लेकिन भारत में ये दवाएं सबसे ज़्यादा बिक रही है और हम इनी दवाओं के कारण और ज़्यादा दख्रीव पारें और एक उदारन बताओं हम लोग कई बार ऐसी दवाएं खाते हैं जो हमें बुखार कम करने के लिए दी जाती है एंडी पाइरेटिग मैडिसेट जैसे परसिकामोल, जैसे ओगेरोन, जैसे निमू सलाइट, जैसे निमू लाइट ऐसी सेखोड़ दवाएं हम खाते हैं बुखार कम करने के लिए ये सारी दवाएं लीवर को खराब करती हैं और गुल्गों को भी खराब करती हैं इसी तरह से हम बहुत सारी दवाएं खाते हैं एंडी डाइरियल मेडिसेन जिनको कहा जाता है जब दस हो जाते हैं, पेचिश हो जाती हैं, लीसंटी हो जाती हैं तो अक्सर हमको एक दवा खिलाई जाती है मैकसाफॉर, मैंट्रो, बायोफॉर और इन दोनों दवाओं से अगर हमारे दस्ट चीप नहीं हुए तो फिर और एक स्ट्रॉंग दवा खिलाई जाती हैं, कुलो के नौन और ये सारी की सारी दवाएं, मैकसाफॉर, इंट्रो, बायोफॉर, कुलो के नौन ये आतों में घाओ करती है और आतों का घाओ अगर बढ़ दया आपका, आप जिल्दी उसे छीप नहीं कर पाए तो वो अंसर में बदल दा है अंसर से फिर प्रेप्टिक अंसर होता है और प्रेप्टिक अंसर से आगे की एक मात्र स्टेज है वो कैंसर और कैंसर की बाद फिर मौत हमारे भारत पे बहुत सारे लोग नहीं जानते कि जिनको आतों का चैंसर होता है जिनको पेट का चैंसर होता है ऐसे नियांगों प्रतिशक मनी जमों है जो एंटी पाइरिटिक मेडिसिन खाते मर रहे है एंटी डाइरियल मेडिसिन खाते चैंसर से मर बहुत ख़तरनाखता है ऐसे ही कुछ दवाएं हैं जिनको हम endy histamines कहते हैं cardiovascular medicines कहते हैं हिर्दय के रुपों के लिए जो दवाएं दे जाती है cardiovascular medicine ये सभी दुश्परिनाम करती हैं खून पर आपके हिर्दय रुपों मेंद्रित करने के लिए ये जो दवाएं खिलाई जाती हैं वो खून को पतला करती है और खून जब जरूरत से ज़्यादा पतला हो जाता है तो थोड़ी सी भी चोट आपको लगेगी तो इतना खून निकलेगा आपके शरीव से कि आपकी खून निकलने से मौत हो सकते हैं हर साल भारत में लाखों लोग मर जाती है अफ़र आपने अख़वारों में और टेलीविजन पर एक खबर ये सुनी होगी कि एक्सिडेंट हुआ और मरीज को हस्पताल ले जाती है जाते है उसका शरीग चुट गया है हस्पताल ले जाते ले जाते कोई कैसे मरता है वो ऐसे मरता है जो उसको इतना खून निकल चुखा होता है कि हस्पताल पहुंचते समय वो मरा हुआ होता है अब इतना खून कैसे निकल गया किसी का वो ऐसे निकल गया कि उस वेक्ती का खून बहुत पतला हुआ एक्सिडेंट हो यह उसमें पुल निकला पतला है जादा तो तो वो जमता नहीं है और वो निकलता ही रहता है निकलता ही रहता है और इसमें मौत होती है आप जानते हैं खुन को जादा पतला होना बहुत खतरनाथ है और वो इतना खतरनाथ है कि जलासी देज में मौत होते हैं हमारे देश में काडियो वैस्पूलर मेडिसिन ऐसी ही है जो खुन को बतला करके लोगों को मारता है हर साल भारत में बेड़ लाफ रोड एक्सिडेंट होते हैं और हर साल करी साड़े की इसी चार राफ लोग मरते हैं और जादा तर दो लोग मरते हैं वो खुन के बखला होने के कारण मरते हैं आपको एक बात मालू है इश्वत ने परवपिता परमात्माने हमारे शरीम में एक ऐसी दिवस्था बनाई है कि जिसमें खुन निकलना अगर शुरू हो तो वो तुरंत अपने आप रुपता है हमारे खुन का बाहर की ऑक्सिजन के साथ हवा के साथ जैसे ही समबरता है ब्लड का अपने आप प्लॉटिंग शुरू होता है खुन रुप जाता है लेकिन जिनका कुम जरूरत से ज़्यादा पत्रा हो जाता है उनको प्रोटिंग नहीं वो पादी है और वो कुम निकलने से मर जाते हैं और उन विचाले लोगों को ये नहीं बता होता कि इसका कारण वो दवाएं हैं जो वो खा रहें के कार्डियो वैस्कुलर मेडिसिन पर हैं ऐसी हम 14,000 दवाएं खाते हैं जिनको दुनिया में कोई नहीं खाता है जो दवाएं अमेरिका में बंद हैं कराड़ा जर्मई आजी देशों में वो हमें खिलाई जाएं और इनके कारण और ज़्यादा हम गद्वी रूप से पिमार को हैं कई ऐसी दवाएं हैं अंग्रेजी अलूपैतिकी जो आपको अनुसर करती हैं एस्विटी करती हैं हाइपर एस्विटी करती हैं और आप पेट की जलन से परिशान रहते हैं बहुत सारी दवाएं हैं जो आपको गले में जलन करती हैं शरीर में पानी की कमी हो जाती है, आपके होट सूप जाते हैं, आपके शरीर की नमी खतम हो जाती है, ब्राइने सागाती हैं, ऐसी बहुत दवा हैं। इन सब दवाओं के दुश्परिणाम होते हैं और दुर्भा के हम सबका ये है कि डॉक्टर्स को ये सम मालूम होता है लेकिन वो हमें बताते हैं उनका ये लालच रहता है कि अगर आपको ये सारे दुश्परिणाम पता चल गए तो आप दुदवा ही नहीं खाऊँए तो उनका अपना बिज्मिस है हूँ परिशाने में आ जाए मैं बहुत बार भारत सरकार के मंत्रियों से ये कहता हूँ कि जब कोई दवा अमेरिका में बंद हो चुकी है कनाडा में बंद है योरूप की देशों में बंद है और विश्व त्वास्तस हंगशन में उसे बंद करने का आदेश दे रखा है तो आप उस दवा को भारत में क्यों बंद नहीं करते तो इसका गोल गूल जबाब देते हैं लेकिन इसका सही जबाब ये होता है कि दवा बेचने वाली और दवा बनाने वाली जो कमपनिया हैं वो हमारे नेकाओं को बहुत बड़े पैमाने पर रिश्वत दे रहे हैं घूस रिश्वत और प्रश्टाचार हमारे देश के हर बिभाग में है ये जिकित्सा का जो बिभाग है ग्रटसन फार्मसुटीकल का जो हमारे देश का बिभाग है ये सबसे जादा ब्रश्ट है वैसे तो सब ही लिभाग ब्रश्ट हैं यई ये बहुत ब्रश्ट है इसमें당 चा होता है जी दवा बनाने के लिए कोई कमपनिया अमेरिका से भारत आ जाती है और वो ऐसी दवा बनाने का लाइसेंस भारत सरकार से ले लेती है जो दवा बनाने का लाइसेंस उसे अमेरिका में भी नहीं लेती है मैं आपको एक पूरा उधारन से बात समझे हमारे भारत में एक अमेरिका की कंपणी है उसका नाम है प्रॉक्टर इंगेंबल ये अमेरिकन कंपनी है ये भारत में सबसे ज़्यादा वो दवा बेचती है जो दवा अमेरिका में न बनाई जाती है न बेची जाती है उस दवा का नाम है विक्स विक्स नाम की दवा आप बाजार से खरीदते हैं इस दबा को अमेरिका में बनाना और इसको बेचना दोनों जुर्म है अगर अमेरिका में कोई डॉक्टर किसी मरीज को विक्स का प्रिस्क्रिप्शन लिख देए तो उस डॉक्टर को 14 साल की जेल हो जाती है उसकी बिब्री छेल लेए कारण आप पुछो कि जो विक्स जो है जहर है इसे हम बार बार नाट में लगाते हैं सर्दी जुकाम के हिसाब से आपको मालूम नहीं है ये विक्स आपको दमा कर सकती है अस्थमा कर सकती है ब्रॉंक्यल अस्थमा आपको वो सकता विक्स बार बार लगाने से इसलिए दुनिया बर रहे हैं विश्व स्वास के संवेखन रहे हैं और दुनिया बर के पैज्ञानिकों नहीं इस विक्स को जहर गोशित किया है जो जहर है विक्स वो भारत में सबसे ज़्यादा विक्ता है आप राइगर्ड में किसी केमिस्ट की दुकान पर सबेरे से शांतर खड़े होकर ये देखिए कि कौन सी दबा सबसे ज़्यादा विक्त रही है तो वो एकी दबा है विक्स जो दबा अमेरिका में नहीं विक्स सकती वो भारत में हाइस सेलिन नडेसें है सबसे ज़्यादा विक्तने वही दब कारण क्या है हमारे देश की सरकार में प्रॉक्टर एंग गेंबल कंपनी को लाइसेंसे रखा विक्स बनाने का और बुध हरले से बना रही है टेली विजन पर रूप इसका विध्यापन आता है जबकि कानून के हिसाब से किसी दबा का विध्यापन टेली विजन में नहीं दिया जा सकता ये कानून है हमारे भारत में भी ये कानून है अमेरिका में तो है ये कानून से गुबार आता है और सरकार कुछ करती नहीं क्योंकि वो सरकार ही है जो उसको लाइसेंस देके बैठी है और ये कैसे होता है ये पैसे की ताकत से होता है रिश्वत से होता है घूस खोरी से होता है टेलिविजन में आपको बताया जाता है कि खासी हो गई है तो विक्स की गोली लो गले की खिचचच दूर करो ये अपराद है बोरी टेलिविजन के, क्राइम है, कानून के हिसाब से ये क्राइम है, क्रिमिनल एक्टिविटी, लेकिन हमारे यहां ये हो रहा है, कारण उसका घुष खोरी, रिश्वत खोरी ब्रश्टा चाथ, और वो दवा हम खरीद रहें, और ये दवा भी हम जब ये है न, विक्स तो कितनी महगी मिलती है, 25 ग्राम विक्स 40 रुपय की है, 50 ग्राम 80 रुपय की है, 100 ग्राम 160 की है, 1 किलो 1600 रुपय की है, अब 1600 रुपय किलो विक्स हम नाक में लगा रहे हैं, 400 रुपय किलो बादाव नहीं खा रहें, 200 रुपय किलो काजो नहीं खा रहें, 300 रुपई किलो गाय का घ्री नहीं खा सकते 1600 रुपई किलो की विक्स लगाए आपको मालूम है ये विक्स बंती किसे है ये बंती है पेट्रोलियम जहली से और पेट्रोलियम जहली अगर बाजार से आप खरी दो तो 60-70 रुपई किलो में सबसे अच्छी क्वालिटी के मिल जाती है घटिया क्वालिटी की पेट्रोलियम जैली खरीदो 15-20-25 रुपई किलो में मिल जाती है तो जो दबा 50-60 रुपई किलो में बजार में मिल रही है पेट्रोलियम जैली उसको एक अमेरिकन कम्पनी सोले सो रुपए किलो में बेच रही ऐसी लूट मचा रखी है इस देश्व अगर आप गड़ित का हिताब बिखा लेंगे तो विक्स की बिक्री में इस प्रॉक्टर एंड गेंबल कम्पनी को बीस हजार प्रतिशब से ज़्यादा का मुनाफ़ा है और ये मुनाफ़ा आपकी जेब से लूटा जा रहा है और सरकार इस गोटाले में शामिल है सरकार में लाइसन्स दे रखा है आँखे बंद कर रखी है कम्पनी लूट रही है पूरे देश को और गवा ऐसी बेची जा रहे है जो कहीं नहीं रुकती पूरी दुनिया हम सब लोग विदेश प्रवास पे जाते रहते हैं और कई बार वहां के डॉक्टर्स और चिगित्सा विशशगियों से बाते करते हैं तो वो हैरानी से हमसे ये पूछते है कि भारत में ये कैसे संभव होता है कि एक पॉईजन मैडिसिन को बेचा जाता है एक जहर दवा को बेचा जा सकता है भारत ये हमारे यां होता है और एक उधारण लेता हूँ इक विदेशी कंपनी हमारे यां एक दवा बनाती है और बेचती है उसका नाम है आयोडेक्स आपने इसका विज्जाबन सुना होगा आयोडेक्स मली एकाम पे चले ये आयोडेक्स नाम की दवा हर चोट और मूच के लिए आपको कहा जाता है कि आप इस्तेमाल करो दुनिया में कोई देश नहीं है जो इसका इस्तेमाल करता आयोडेक्स का अमेरिका, कराड़ा जैसे सब देशों में ये बंद है 20 साल पहले बंद है लेकिन भारत में नडलनी से बिक्ते